अलेकर नाजरीन कैसे हैं आप लोग आप देख रहे हैं NW Food Secret और मैं हूँ आपकी होस्त नवीता वहीद नाजरीन बड़ी ही सबरदस्त और बहुत ही लाजमी रेस्पी लेकर इन खाजर हुई हूई हूई लाजमी से मुराद यह है कि यह हर वक्त आपकी फ्रीज में माजूद होनी चाहिए जो रेस्पी आज मैं आपको उपता हूँ नाजरीन आज आज हम एक बहुत ही मज़ेदार और एहम चट्नी बनाने वागी है अहम से मतलब यह है कि यह वो चट्नी है जो बहुत कम इंग्रीडियंट से बनेंगी और लागत बिल्कुल दासर रुपे आएगी ठीक है और यह इतने काम करेगी आपके, इतने काम आएगी इतनी मज़ेदी होती है के कोई भी आपकी रेस्पी जो इना है इसके बगएर मज़ेदी नहीं लगती मसलम, आलू के प्राठे हो गए, देही बड़े हो गए, चाठ हो गई, पकोडे हो गए, यह वैसे अगर आप राइता खाने के साथ बना रहे हैं, हर चीज, everything, हर चीज में इस्तमाल होगी, यह हर वक्त, बेहनों आपके किचन में मजूद होनी चाहिए, और इसके लिए कोई ख धनिया मेरे पास, एक अप धनिया, और छे, बड़ी हरी मिर्चे मैंने लिए, यह देखे, इस तरह से, उनको मैंने काड लिया, यह छोटी थी, इनको इसलिए नहीं काटा, यह पिस जाएंगी, पत्थर की कूंडी में इनको मैं पिस होंगी, ठीक है, और यह डाल लेते हैं, नाजरीन, यह चटनी जो है ना, यह इतनी जबरदस्त है हरी मिर्च आपको पता है, विटमिन सी से भरपूर है, इसके अंदर पोटाशियम है, नाजरीन हर मील के साथ ही इसका इस्तमाल करें, लंच के साथ, डिनर के साथ, पकोडों के साथ, बहुत सारी चीजों के साथ, इ एक हफते तक, पंदरा दिन तक यह खराब नहीं होती, पंदरा दिन की कठी बिना के रख लें, अगर दही है, तो उसमें थोड़ा सादा चमश डालें, उसको मिक्स करें, और वो आपका राईता तियार होगी है, ठीक है, उसको खाने के साथ इस्तमाल करें, अगर बैक्टे नहीं करेंगी चीज, ठीक है, अगर आप हरी मिर चाप में इस्तमाल की है, ठीक है, तो यह बना के रखना बहुत ज़रूरी है, यह एक भेहन का मशुरा है, हर वक्त आपकी फ्रीज में मौजूद होनी चाहिए, उसके बाद हम इसमें डाल रहे हैं हरा धन्या, ठीक है, तो आपको पते हरा धन्या जो है, वो नजर के लिए बहुत अच्छा है, इम्यूनिटी के लिए अच्छा है, गट के लिए अच्छा है, दिल के लिए अच्छा है, इसके भी बहुत सारे फवाइद है, अब अल्ला का नाम लेके, बिसमिल्ला पढ़के हम अपनी चटनी को बना करती है तो नमक चख के देख ले अगर आपकी रिक्वाइट से कम हो तो आप इसमें मिला सकती है ठीक है अब इनको इसको हम पर ही पीसे गए ठीक है जी नाजरीन चटनी हमारी रेडी हो चुकी है अच्छा नाजरीन अगर आपके पास यह पथर की कुंडी नहीं है तो इसे ग्राइंडर में बना सकती है ठीक है थोड़ा सा पानी डालने यह बन जाएगी और इसको जार में डालके रख ले और वह दूसरा जो लकडी का उसमें यह बड़ी अच्छी बन जाएगी तो यह बनाग जरूर रखें ठीक है तो प्यारी बहनों कोई ब्लैड प्रेशर का मरीज है तो वह इसका इस्तमाल ना करें क्योंके मिर्चे हैं और दूसरी बाद यह है कि हमने इसी पर लाग नहीं जाना कि बहुत जड़ा है हर चीज का जो इस्तमाल है वो मुनासब मिगदार में किया जाए ठीक है इसको भी मुनासब मिगदार में इस्तमाल करना ठीक है जी नाजरीन यह चटनी देखें बिल्कुल मैंने करना बारी कर लिए इस तरह से ठीक है तो आप मैं जार में निकाल कर आपको मैं दिखाती हूं मेरी प्य तो बहुत मज़े की है बहुत जबरदास्त है इसको बनाकर जरूर घर पर रखे यह आ राकि बड़े सारे कामा आती है और बड़े सारे मसाला आपके हल करतेती है कोई भी चीज़ आपने बनाई है सॉस अगर कोई भी आपके पास नहीं है कैचप घर पे खतम हो गई है तो फॉरी दोर भी इसको निकाले दही में मिक्स करें और रख दें ठीक है यह पंदा दिन की आप कठी बना के रख लें यह बिल्कुल खराम रहोगी हाँ एक चीज और म यह सेुट है आपको ब्टार वह सौच रहोंगे मैं इस सरफ धनिया डाला और हरी मिर्च ऑड़नी और नमक डाला और कुछ नहीं मतलब कि डार्क हो जाती है तीन चार दिन के बाद ये एज इट इस रहती है ये बिलकुल ग्रीन रहे अगर आप इसको ज्यादा दिन के लिए रखना चाहते हैं तो थोड़ा सा सिर्काइड कर लें ठीक है इसके साथ ही मैं आज की वीडियो को मकमल करती हूं नई रेस्पी के स साथ नए डिश के साथ बहुत जल्द आपकी खिद्मत में हाजर होंगी प्यारी बहनों अपना डेर सारा ख्याल रखें अल्ला अपको अधेर सारी खुशियां दे अल्ला आपको लंबी जिन्दगी दे सेहत वली जिन्दगी दे बहन को दौओं में याद रखना है और बहन की होसला अवजाई करनी है अगर कोई रेस्पी कोई चटनी आप चाहती है तो आप मुझे कॉमेंट करके बता सकती है ठीक है पूछ सकती है कि आपको कौन सी रेस्पी चाहिए बेहन कोशिश करेगी आपकी फर्माईश पूरी करने की बाकी जो बेहने मेरी होसला अवजाई कर कर ले प्यारी बेहनों अलाफ़ेज्ट